वाँच्वानी अगवळ अनुभवता प्रग्णाचक्षुव सहीत सव कोईने माटे गुजरात विश्वकोष ट्रस्ट नो नवतर प्रयास श्राव्य सामाई विश्व विहार मुद्रक प्रकाशक अने तंत्री गुमारपार देशाई संपादन प्रीती शाः श्राव्य संपादन जेबी कवी अने आर्पी सोनी तो रजु करिये छे गुजरात विश्वकोष ट्रस्ट नू प्रतिमास प्रगठत नू संपर्क पत्र सामाई विश्व विहार विश्व विहार ओक्टोबर 2020 सप्टेंबर महिना मा आजनी वात मा श्री कुमारपार देशाई ये लखेवतो लेक मानव जाचे भलाई थी भरेली के दुष्ट ताथी छलो छल आज वात ने एमने ओक्टोबर मासमा आगल लंबावी छे अने एमना लेखनू शिर्षक छे वेदनाना समय समवेदनानी वाद अंग्रेज विचारक टॉमस होबस न विलियम गोल्डिंग नी वात करी ने मानव प्रक्रूती मूले के वी छे सात्विक के तामसिक एनी बौँ सुन्दर चर्चा आहीं करी छे कोई मोटी आफ़त के मा मारीने समय व्यक्तिनी जीवन शैली मा केवा परिवर्तान आवे छे ए वात पन अहीं आपनने मले छे कुमारपारब्भाई देशाईनो आ लेख जसुभाई कवी ना अवाज मा सामपड़िये आजनी वात वेदनाना समय समबेदनानी वात मानव जातनी मूले प्रक्रुती केवी छे शुँ एनो स्वभाव उदारता परमार्थ के समसमबेदनाथी भरेलो छे के पछी एनमा नकरो स्वार्थ छकेली उद्धताई औने भरपूर पाश्वी वृत्तियोज पड़ेली छे मानव जातनी आ मूल प्रक्रुती नी खोज करिये तेर बे विख्यात विचारकों नुस्मरण करवू पड़े एक तो छे सत्तरमी सदीना प्रमुख राजिकीय विचारक टॉमस हॉप्स अने बिजा छे फ्रांस क्रांतीना जनक एवा तत्वग्न रूसो अंग्रेज विचारक टॉमस हॉप्से तो कहूं आपने गमे तेटला संस्कृत बन्या होईए के पछी मानव जाते प्रगतीनी केटली ये मूटी हरण फाल भरी होई पण हकीकत मा तो मानवी स्वार्थ परायन अने पोतानू अस्तित्व टकावी राखवा माटे सतत केसरिया करीने संगर्षमा रच्यो पच्यो रहना रोज उच्छे मानसमा स्वासं रक्षणनी प्रेरिणा एनी सव थी प्रबल नैसर्गीक प्रेरिणा छे मानवी ज्यारे कुदरती अवस्थामा रखडूं शिकारी जेवू जीवन जीवतो हतो त्यारे एनू जीवन अत्यांत भयप्रद अने दुख ग्रसीत हतु अने तेथी एने अंकूष मा राखवा माटे कोई निरंकूष शाषणनी जरूर रहे छे आम टोमस होप्स मानवी मा मुख्यत्वे भय अने सलामतीनी इच्छाने महत्वनी गणे छे अने लोको एने आधारित वर्तन करता होई तेम माने छे जरे अधार्मी सदीना अंतिम चरणमा फ्रेंच राज्य करांतीना वैचारिक नेता अने फ्रेंच ज्ञान प्रकाश यूग एन एज ओफ एनलाइन्टमेंट न चिंतक इवा ज्यो जाक रुसोय जन्म 28 जून शत्तर सोने बार अने चुलाई शत्तर सोने इठ्यो तेर सुदी आनिसामें दलील करता एमने नैतिक सामर्थ्य और नैतिक करता तरीके ना मानव गवरोवनो स्विकार कर्यो वली मानव संस्क्रूती ना विकास ध्वारा मानव जाते विकास साध्यो छे एम दर्शाववा माटे आपवामा आवती साबीतियोंने मात्र उपलक द्रष्टियेज अकर्शक गणावी एमने कहूं के संस्क्रूती नी जटिलताओ छोडी ने फरी पाचा कुदरत तरफ दोडिये करण के विज्ञान अने संस्क्रूती ना विकास थी आपने एम मानी बेठा के आपने घणी प्रगती करी छे परन्तु निसर्गवादी रूसो कहे छे के आपने भुतकालना लोको करता वधु उच्चतर छिये एम सिद्ध थाई जतू न थी मानस स्वभावे सारो छे मात्र एनी आसपास्तनी परिस्थिती थी एनी साकलो मा जखड़ाएलो जोवा मले छे शाषनना अधिकारनी बाबत मा रूसो एम मानता के नागरीक राज्यमा व्यक्ति गत स्वतंत्रता इ राज्यत द्वारा व्यक्तिने आपवामा आवेलो एक अधिकार छे राज्यनी बहार व्यक्तिनु कोई अस्तित्व नथी समानता स्वतंत्रता अन्य मिलकटना अधिकारों एक नागरीक ना रूप मां राज्य तरफ थी आपवा मां वेला छे व्यक्तिना रूप मां नहीं आ स्वतंत्रता ए नागरीक स्वतंत्रता छे ये कुद्रती स्वतंतरता नथी। टॉमस हॉप्स मानवीने स्वच्छंदियने जगडालू माने छे। जारे सामान्य मानवीना ख्यालना संदर्भमा रूसो लखे छे। मानव जातनू सर्जन सामान्य मानसना समुआ ने कारणे जे शक्क्य भन्यूँ छे। जे वस्तुव साथे सामान्य लोकोंने काई लेवा देवा नथी। टे वस्तुव एक दम तुच्छे चे औने तेथी बिलकुल ध्यान्मा लेवा जेवी नथी। जे मानस आंगे गमभीर तेने माटे तमाम प्रकारना सामाजिक भेद अद्रशत ही जाई छे। पतंत्र होई स्वभावथी सारो एम कहे छे। हौप्स मानवीने सिधो दोर राखवा माटे एना पर कोई सारवबहुमिक सत्ताना निरंकुष शाषननी जरूर जुवे छे। तो रूसोवड एम माने छे कि मुणभूत रिते स्वभावथी सारो मानवी संस्कृतीना नाम हेठल करवा मा आवता सामाजिक संस्कारोंने कारणे ए एना नैतिकता अने आनंद खोई बैसे छे। टोमस होपसे स्वच्छंद मानव प्रक्रुतीनु जे निरूपण कर्यू छे। तेज मानव प्रक्रुतीनु मार्मिक निरूपण उगणी सोने त्याशी मा नोबेल पारितोशिक मिडवनार प्रतिवाशाली अंग्रेज नवलकताकार विलियम गोल्डिंग मा पण जोवा म मड़े छे। ओगणी सोने पांतरिस मा विलियम गोल्डिंग ए सेल्सबरी मा अंग्रेजी अने तत्वग्न्याननु शिक्षण आपवानु शरू कर्यू। एक शिक्षक तरीके जिन्दगी शरू कर्या बाद द्वितिय विश्वयुद्ध मा ए रोयल नेवी मा जोड़ाया अने जर्मनी ना युद्ध जहाज बिस्मार्क नो नाश करवामा अने एने डुबाडी देवामा एमने महत्वनी भुमिका बजवी। बीजा जहाजोंने डुबाडवानू पन एमने कामतो कर्यू हतू। आ महा युद्ध नी पशुताये एमना मन पर एवी घेरी असर अने तेथी एमा मानविय जिवनना अंधकारनू, दुष्टतानू अने पशुतानू अलेखन मलेचे। एमने जोयूं के आ विश्वमा वसता मानवियो मुलभुत रीते दुरुष्ट वृत्ति धरावेचे। एनी गमे तेटली उम्मर होई के पच्छे कोई पाण प्रकार ना वातावर्णमा उचरे होई। ओगनी सो ने चोपनमा एमने आ प्रथम नवलकथा लॉर्ड अप्द फ्लाइस थी ख्याती मली। आ नवलकथानू मुल नाम स्ट्रेंजर्स फ्रॉम विधीन हतु। सातेक प्रकाश कोई एने प्रकाशित करवानी अनिच्छा दाखवी अने फेबर एन फेबर कंपनी ना मुख्य रीडर जेन परकीन से एने साव कचरों तदन डल अने ठेकाना विना निने वलकथा कई यती। बिजा विश्वोधना परिणा में व्यापेली युद्धनी हिंसा अने भईने कारणे मानव जीवन पर थहेली असर ने आलेकती आ विलियम गोल्डिंग नी पहली नवलकथा हती। इमा वाद्तो एटली छे के पर्माणु युद्धना भईने कारणे एक विमान द्वारा ब्रिटन माथी बालकने भार काडवा मा आव्या। प्राथ्मिक शालाना आ बालकोनी साथे पुक्तवैना लोको अने अन्य प्रवासियो पन हता। बन्युयों के ए विमान एक सुम साम टापू पर तुटी पल्यूं। मोट्ट भागना पुक्तवैना लोको मार्या गया। आ होनारत माथी बची गयेला बालकोए पोताना समाजनी रूपरेखा तरीके पोतानी सामाजीक विवस्था स्थापित करवाना प्रयत्नों करया। ते वो हिंसक, जंगली औने क्रूर बनी गया। नैतिक अधह पतलनों तो थाया औने हत्यापन करी। ए पछी आ छोकराओने मदद मलता एमने पाछा लावीने बचावी लेवाया औने मदद मलता एमनु वर्तन सुधरी जाये छे। टापू ओपर एकला वस्ता बालकोनी दुष्टताना प्रसंगो आलेकती आ नवलकथा एना प्रकाशन पची विश्व विख्यात नवलकथा बनी। विश्वनी अठ्याविस बाशाओं मा अनुवाद पामी, ख्याते नी साथे विवाद पन विंटलायेलो रहो, विश्वमा गणी शालाओ औन युनिवर्सिटी यों मा एनो अभ्यास करावा मावतो हतो। परन्तु समय जता, अशिष्ट बाशा, जातियता, हिंसा औन जातिवाद परना प्राधान्य पुर्ण लखाण औन नैतिकताना अभ्याव पर ध्यान के अंद्रित करायू होवाने कारणे एना पुस्तको पर प्रतिबंध मुक्वामा आवे ओतो। विद्यम गोल्डिंग एवी दलिल करे छे के मानव स्वभाव समाजना बंधनों थी मुक्त थाई छे त्यारे एनी सामान्य बुद्धी थी पशूता तरफ खेचाई छे। मानवीनी प्रक्रूती मूलतो क्रूर छे औने अन्य पर वर्चेस्व मिलबवा माटे निर्दैता करवा प्रेराई छे। रुपकात्म क्रिते जोई ये तो आ नवलकथानों मुख्य सूर संस्क्रूती औने सामाजीक संगठनों वच्चे मानवीय आवेगोनी विरोधा भासी प्रक्रूती प्रस्तुत करवानों छे। कथाना विशैवस्तुमा भिन्न भिन्न व्यक्तित्वने कारणे औने ए कारणों थी ठतो तनाव औने टकराव तरक संगत्ता औने भावात्मक प्रतिक्रिया वच्चे नैतिकता औने अनैतिकता नों सामेल करवामा आवे छे। विलियम गोल्डिंग खूब कुशरता थी दन्त कथा रूपक औने साहस कथा ने एक साथे वणीले छे। रदैमा रहेला डर ने कारणे एमनी पशूता नियंत्रित थाई छे। परंतु बे हरीफ जूतमा विबाजित थाई जाई छे। आमा एक टोलकीनो नेता राल्फ संस्कृतीना मुल्यो साचवी ने बचवानिय पेक्षा राके छे। तो बीजो जेक आ मुक्ती मानवा अने टापू पर शिकारना लाब लिवाई छे। अन्ते स्वर्ग जेवो आ टापू नरमास बक्षी पणाती आगमा ठकेलाई छे। आम सर्वत्र दुष्टताज प्रवर्ते छे। आमा संत पुरूष साइमन छे, पणेनू सत कोईना रदयने स्पर्षतू न थी। एवामा युद्ध नवकानू आगमन ठता आ निशाली आओना जंगली पणाने सब्यतामा फेर्वीने बचावी लेवामा आवे छे। आम आ नवलकथा मानवीमा रहेली तामसी वृत्ती ने नत्यात्म कृते प्रगट करे छे। अने एमनिक क्रमशह काम चलाव संस्कृती ना उदय अने पाश्वी वृत्तियोंने लिदे थती हत्याने प्रदर्शित करी छे। नवलकथाकार विलियम गोर्लिंग नी आ प्रथम नवलकथाए विश्व उद्दात होवानी खोटी मन्यताने दूर करीने स्पष्ट अने वास्तव दर्शन करावनारी नवलकथा तरीके नवाजवामा आवी। ताजे तर्मा टोमस हॉप्स अने विलियम गोर्लिंग नी विचारधारा सामे बत्त्री सुवर्षना डच इतिहासकार, लेखक, पत्रकार अने विचारक रुजूतर ब्रेगमेने सबल प्रत्युत्तराप्यों छे। युरोपना अनामांकीत विचारके इतिहास, तत्वग्न्यान अने अर्थशाष्ट्र ना विशायो पर ग्रंथो लख्या चे। कथा वार्ता सिवाईना स्रेष्ट साहित्य सर्जन माटे तेमने 2013 नूं बेल्जियम लिबरल्स प्राइज पन मल्यू चे। एमने लखेलू युटोपिया फोर रियला रियलतिस्ट डच आवरुत्ती राष्ट्रिय बेस्ट सेलर गणाई अने त्यानू 20 वाशाओं मां बाशांतर पन थाई चुक्यों चे। अंग्रेजी अकबारों मा एमना लेखो प्रसिद्ध थाया चे अने एमने पोताना पुस्तक यूमन काइंड ए होप फुल हिस्टरी। एमा ओगणीसोंने पांतरिस्मा निर्जन टापू पर पंदर महिना सुधी ओस हाय वस्थामा जिवनारा छ किशोरोंनी वास्तविक घटना आलेखी छे। किटलिक सदियो थी पश्चिमनी संस्कृती मानव जातने स्वार्थी प्राणी तरीके जोती आवी छे। मानसनी संवेदन शिलता, उदारता अने मानसाई विशे शंकाशिल अने तनों उपहास करनारी नवलकथा, फिल्मों, ऐतियासिक ग्रन्थों अने वैग्न्यानीक शंशोदनों द्वारा दांडी पिटी पिटी ने कहवामा आवतु हतुं परंतुं ब्रेगमेन ना अशावा कपरा समय मा लखायेला आ ग्रन्थ द्वारा ब्रेगमेने मानव जात विशे नी विचारको और सर्जको नी धारना थी विरुद्ध इवो सवाल उठावयो छे, कि आपने दायकाओ थी आपना बालको ने अन्दकार प्रेरती कथाओ मांचवा मजबूर करिये छे, वडी मान पुर्वग्रहने कारणे आपने गणी साची हकीकतो जानवानी द्रश्टिक गुमावी दीदी छे, अने अनिष्ट में अंधकार नो अंधाप ओडिली दो छे, ब्रेगमेनना मानवा प्रमाणे मुट्टा भागना मानवियो शिष्ट छे, अने हकीकतो ये छे, कि विज्ण अने आपनने बतावियों के जारे कोई मोटी आफत मा जारे लोको फसाई छे, त्यारे बद्धा साथे मली ने काम करता होई छे, सुनामी के धर्तिकंपना समय लोको मा निस्वार्त सहयोक अने परोपकार नो धोद वहतो हतो त्यानूशूं, कोरोना जेवी महामारी ना समय लोको ये पोतानी जात पर किवो अंकूश मुक्यो छे, एने घरमा रहूं पडियू, तो पण एने प्रतिकूलताने स्विकारी कोरोना पछी मात्र लोको ना जीवन मा जने, बलके अने एक क्षित्रों मा न्यू नोर्मल नी परिस्थिती आबी, वर्षोथी जे परंपरा न धर्मना उत्सवो ए सगलो जाने उपर तले थाई गयूं। आवे समय, प्रतिकूल एच अनुकूल एम समझीने विश्वय आ परिवर्तनों स्विकार्या, महामारीना भैने अउगाणीने जेना थी टेवायेला हता एवी जीवन शैलीने अलगी करी नाकी, तो पची साची है की कत्षूं छे, मानस प्रकृती ये सात्विक छे के तामसी, तमेज विचारो, कि जो मानवी मा तामसी प्रकृती होत, तो ब्लेक लाइव्स मेटर जेवूं, अमेरिका ना इतिहास नूँ एक मोड टू आंदोलन, येट्टू बुदू शांती पूर ना रही। जेर्ज फ्लोईड पर मिनिया पोलीस ना पोलीस अधिकारी बेरेक टोविन नो अत्याचार अक्खी दुनिया एजोयों, इपहला पन आवा अत्याचारों ना अनेक दाखलाओ हता, तेम छता प्रजाय नो शांत, स्वस्त रहीने, मौन द्वारा, खेवो उद्दात भावापयों, मात्र अश्वेत लोकोज नहीं, पन अमेरिकानों अने अन्य जातीना लोकोपन आमा जोडाया, धिरे धिरे कोई पन मजबूत संगटन, विना चालतू, आंदोलन, विश्वना अने एक देशों मा फेलाजूं, अने सर्वत्र मौन रेलियों निकडी, जो मानो प्रकृती मा पशूताज होत, तो आ अन्दोलनने नामे जगतना केटलाए देशों मा अत्याचार, लूटफाट अने हत्याव थाई होतूं, आ अन्दोलन ए मानो प्रकृती मा रहेली समसंवेदनानों संकेत न थी, तो पछी मानो प्रकृती मूले के भी छेूं, कुमार पा देशाई, रोजे रोज विश्वकोष, अत्याना संजोगोमा, आ माहिती आपना सउने माटे बाउज उप्योगी छे, अने एटला माटे ए माहिती जोईए, रोजे रोज विश्वकोष द्वारा, ओनलाइन जुदी-जुदी माहिती आपवानों उपक्रम राख्यों छे, प्रती दिन फेस्बुक पेज, फेस्बुक एकाउंट अने वॉट्सेप पर आ सामगरी आपवामा आवेचे। जेमा आजनो विचार ए विभाग मा वर्तमान समय मा उपियोगी एवूं चिंटन। प्रसंग मा दुरी द्वारा कोई एक प्रेरक प्रसंग औने आजना दिवस नो इतिहास एमा जेते दिवसे अगाव बनेली घटना लेखवामा आवेचे। गुजराती विश्वकोष औने बाल विश्वकोष ना जुदा जुदा खंडो मा थी पन लोकोप योगी माहीती रजु करवामा आवेचे। जेने व्यापक जन समुह तरफ थी सारो एवो आवकार मलेवचे। भारती बेन राणे पासे थी एक आपणने प्रवासनी सुन्दर वातो मलेशे त्यारे। पोताना जापानना प्रवासनी वात अहीं आलेखी छे। जापाननी टोज पर दुरुविय समुद्राने स्पश्थी भूशीर केप शाकोटान केवी रिते गया। अने त्यां एमने एक टेकसी ड्राइवर केवी रिते मली गयो जे अंग्रेजी जानतो हतो अने त्यां थी एने बिजी ला जवाब भुशीर केप कामुई जवानू केवी रिते बन्यू एनी अत्यांत रस्प्रद वात भारती बेन राणे ए अजवासनी छोळो उच्वी र जापान ना उत्तर स्थित होकाईडो टापू मा रहेला त्यारे देशना उत्तरतम विस्तार मा प्रवास करी जापाननी टोज उपर लंबाती ध्रूविय समुद्रने स्पर्ष्ती भुशीर कैप शाकोटान सुधी पहुँच्वानी इच्छा हती सपोरो थी परोडिय निकली रात सुधी मा पाचा फरवानू हतु बनी शके के दूर दूर ना अजाणिया बरफीला स्थडोए दिवसमा एका द्वारज ट्रेन जती आवती होई अंग्रेजी जाननार लोकोपण न मळे क्याक फसाई जईये ने रात रहू पड़े त्या होटलो न पड़ होई सांज पड़ता हवामान तोफानी बनी शके शंका कुशंकाओ तो अनेक हती पड़ सपनू साकार करवा अमे बनने प्रतिबद्ध हता अमे विचार्यू के सप्पोरो थी वायव्य दिशामा आगल वदता उत्तरने आमता जवू नितैम करता उतारू नामना गामे देशनी पश्चिम सरहतने स्परशी दरियानो हाथ पकड़ी किनारे किनारे आगल वदता जलचरना माथा पर शिंगडा जेवा स्थान योईची जवू त्यार बाद जो समय के हवामान साथ हापे तो शिंगडा नी टोज उपर लंबाती भुशीर कैप शाकोटन सुधी पहुँचवा प्रयातन करवो जो ए शक्या न बने तो हिराफुई नामना गाम्मा रस्ते सरक्यूलर रूट लईने ट्रेननी बारी माथीज होकाईडोनी खुपसूरती निहारता पाछा सप्पोरो पहुँची जवू योजना मनमा साफ थाई पची सफर नी मजा शरू थाई योईची रेलवे लाइननू छेल्लू स्टेशन हतू माही ती केंजर मा थी भांगी तूटी अंग्रेजी मा सुचना मली के शाकोटान जवा माटे सामेना रस्ता पर थी बस मली शक्ये समय खबर न थी बोड उपर लख्यो हशे पाचा फरवानी बस मलशे के केम ते कई शकाई नहीं पण अईथी पाचा फरवू होई तो छेल्ली ट्रेन साजना सडा चारे मलशे बस आवी खरी पन ड्राइवरे उडाव जवाब आपता हांकी मुकी त्यारे तो अमने मुकी ने धड़ा धड चाली गाएली बसने जोता रडवू आवी गाएलू जाने पन आजे विचार करता लागे छे कि जे थाए ते सारा माटे बसमा गया होत तो चौकस फसाई गया होत शाकोटान गामडा मा कोई टैकसी ना देखाई न तो कोई माहीती केंद्र वर्ता बस पन नज मली होत बस तो चाली गई परन्तु शाकोटान नुँ भूद हजी मन पर्थी उत्रिव न हतु चारे कोर नजर दोडावता अमारी नजर एक टैकसी तरफ गई शाकोटान लई जशो के? अमारे आश्चेरे वच्चे टैकसी ड्राइवर ने अंग्रेजी आवड तु हतु जरूर लई जएश? विनम्र जवाब अमारी पासे डॉलर छे ये न न थी नजीक नी बनने बैंको मां प्रयत न करेलो पण एक के मां चलन बदली शकायू न थी बोलोशू करीशू अने हा त्यां जईने पाचा फरवाना किटला पैसा थाए? अमे एक श्वासे बोली गया जवाब मां इस सद्गुरु हस्ते मात्र स्मीद फरकावियू अने टैकसी मां बैसवा इशारो करेओ अमे या होम करीने टैकसी मां जुकावियू ए सज्जन अमने बैंक मा लई गया तेमने समझावियू आ छेवाडा नस थळे खास कोई अजानियू आवतू होतू न थी इटले विदेशी प्रवासियों नो विश्वास कोण करे? पोतानी अंगत बाय धरी उपर तेमने करंसी वटाविया पी अमारी टैकसी कैप शाकोटान तरफ पूरपाट दोडवा लागी त्यारे हलवी बरफ वर्षया थाई रही आती गोड चहरो माथे टाल अने जीनी जीनी आखोवाडा इबुजुर्गुन नाम हतू ए जी ओकी साकी सान बैचारवार बोली ने एने गोखी काड़ियू त्या सुधी मा तो ए भला मानस मित्र बनी गया दोड़ेक कल्लाक मां अमें कैप शाकोटान पहुँचिया उत्तर ध्रूव पर्थी वही आवती शीत लहर जापानी समुद्रना मोजा साथे टकराई ने चारे कोर विखराई रही हती क्षितिज तरफ टाकता लागियू के जीवन नी भुशीर न अंतिम बिंदु पर उभा रही अग्णियात अगम्य लोग तरफ ताकी रही चुँ एजी ओकी साकी सान महाशये घडियाल बतावी त्यारे जाने समाधी तूटी एमने पाचा फरवानों रस्तो छोडी ने समुद्रनी समान तरे पश्चिम तरफ हाकवा माड़ियू त्यारे नवाई लागी पोतानी जीनी जीनी आखो माँ हास्य चमकाव ता तेमने कहिऊं मारी पासे तमारा माटे एक सप्राइज चे दसे किलोमिटर दूर ना एक स्थाने गाडी उभी राखी ने फॉलो मी कहता तेमने तीना धालवाडा रस्ता पर दोड़वा माड़ियू अव इस मरणिये द्रश्य तरफ आंगली चीन्धता तेमने कहिऊं आ कैप कामुई छे बीजी एक ला जवाब भुशीर कैप कामुई नो अर्थ थाए इश्वर्दनी भुशीर हुँ आगल वद्वा गई तो तेमने मने रोकी कहिऊं कोई पण स्त्री माटे आ द्वार वटावी ने आगल जवानी मनाई चे 21 मी सदीना जापानमा आवी पच्छात कक्षानी प्रवेश्बंदी मरी मनस्थिती कड़ी गाया होई तेम महाशय कहवा लागया अनी पाछण एक दंत कथा चे सद्यों पहला आदी जाती ना मुख्यानी दिक्रिये समुराई योद्धा मीनो मोटो योशित्सुने एक पक्षी प्रेम ठई गयो एक दिवस योशित्सु तेने तर छोडी बिजी स्त्री साथे दर्याई सफरे चाल्यो गयो घवाएली वागण जेवी ए भग्दर रदयाये श्याप आपयो के आज पछी कोई पन स्त्री अईथी पसार थशे तो लांबू जीवशे नहीं पछी तणे समुदरमा पड़तु मुक्यू ने पथर बनी गई तमे आटले दूर थी अमारा देशना छेडा सुधी आवया तो मने थयू के आस्थान पन तमारे जुवूत जोईये आस्थाननी मुलाकात ना वधरान किलोमिटर ना पईसा हुँ लेवानो न थी एतो मारा तरफ थी तमने भेट छे खरेकर दुनिया आवा मजहना माना सोतीज उजडी छे अवी उम्दा व्यक्तियोंनी मुलाकात प्रवासमा ने जीवनमा थती रहे छे अने एम ने एम जीवन सम्रुद्ध थतु जाये छे मन प्रार्थी रहिँ हतु के इश्वर ए सउजण्यशील इंसानने सदाए सुखी राखे योईची स्टेशन ए पाचा फर्या पची अमे स्वागत कक्षमा मुकेल वेंडिंग मशीन मा कॉफी मले छे के केम ए जोता हता त्यारे ओकी साकी सान काचनी भारीत मा थी अमने जोई रहा आता एमने लागी हुँ के कदाच अमने मशीन न उप्योग करता नहीं आवड़तु होए के पची पैसा खुटी पड़े होए अमरी पासे आवी ने कहवा लागया I buy you a coffee अमें अवाक थाई एमना चेहरास आमें जोता रहा आजाण्या देशना छेवाडाना स्थळे अजाण्या मैत्री भाव थी मन प्रवाहित थे गयुँ अमें कहिँ अत्यार सुधी तमें अमारे माटे जे कई कर्युँ ते माटे अमें सद्दाए आभारी रहिशु तमरों मैत्री भाव अमने हम्मेशा याद रहेशे पड़ कॉफी तो आपने अमरा तरफ थीच पीशु कॉफी पिवी ना पिवी ए गउण वाथ हती परन्तु मनुष्यनों मनुष्य प्रत्यनों सद्भाव जे देश भाशा के भिन्नताना कोई सीमाडाने मानतो न थी तैना थी मन भर्यू भर्यू थाई गयू हतु तप्पोरों पाचा पहुच्या त्यारे अंधारों ढड़े गयू हतु पन अमारा मन मातो अजवास ने छोडों उड़ी रही हती लेखी का भारती राणे परमपरागत शस्त्रों विशे आपणे जानिये छे परन्तु छिल्ला किटलाक दाईका ओथी लेशर सस्त्रों नो विकास थाई रहो छे तेना निर्माण मां DRDO अने भाभा परमाणू अनुसंदान केंद्रना वाइगना निकोनो बोव महत्वनो फालो रहो छे तेमज आ लेशर सस्त्रों विकास भारतने केवी रिते स्वावलंबी बनाव छे तेना शू फाइदा छे ए आबधी अन्नेक रस्प्रद वातो चिंतन भटे लेशर सस्त्रस्परधा लेखमा करी छे जेने स्वार आप्यों छे प्रितिशा है टेक्नोलोजी लेशर सस्त्रस्परधा विश्व आखु कोवीड-19 सामे युद्धे चडियु छे अने आपना सैनीको सरहदे मोर्चो संभाड़ी रहा छे आबन्ने मोर्चे सफलता मेळवामा टेक्नोलोजी खुब सहाई भुद्ध थाई छे युद्धमा विजाई मेळवा माटे तीर कामठा थी लईने मिसाइल सुधे ना आयुदो अर्था सस्त्रो ना विकास ना आपने शाक्षी रहा छे छेला केटलाक दाईकाओ थी नवाज प्रकार्ना आयुदो नो विकास थाई रहा छे जे डायरेक्टेड एनरजी वेपन तरीके ओलखाई छे सरण रीते समझ ये तो आ प्रकार्ना आयुदमा शक्तिने ज लक्ष तरव साध्वामा आवे छे गुजराती भाषामा तेने निर्दिष्ट शक्ति आयुद कही शाकाई मिसाइल जेवा पारम परिक आयुदोमा शक्ति उत्पन्न करता द्रव्यो लक्ष सुधी लई जवामा आवे छे त्यार पची लक्ष पर प्रचंड शक्ति उत्पन्न करी वी ना श्वेरवामा आवे छे ज्यारे आ विशिष्ट आयुदोमा एक स्थल पर शक्ति उत्पन्न करी दूर ना लक्ष पर ताकवामा आवे छे टार्गेट करवा मा आवे छे, अने आ प्रचंड शक्तीना संसर्ग मा आवताज लक्ष नाश पामे छे, अथवा तो नकामू बनी जाए छे शक्तीना अनेक स्वरुपोथी आपने परिचीच छे, ध्वनी, प्रकाश, माइक्रोवेव, जिवा शक्तीना स्वरुपोनू आयुद तरीके रुपांतर करवा माटे प्रायतनो थाई रहाज छे तेमा पन प्रकाश नो आयुद तरीके नो उप्योग अग्रेसर छे एक लोकवाई का मुझब सवथी पहलो सवर शक्तीनो आयुद तरीके उप्योग इस्विशन पूरुवे बस्सों मा ग्रीक वैग्नानिक आरकी मिडिजे कर्यो हतो तेवोए विशाल परावर्तको अरिसाओ अने दग काच लैंस नी मदद थी विपुल मात्रामा सुर्य प्रकाश ने एकत्र करीने दुश्मनना वाण उपर ताक्यो हतो प्रचंड गर्मी थी वाण मा आग लागी अने दुश्मननी ताकात नो रास थायो केम या दाविगयुने नान पण ज्यारे दग काच थी सुर्य प्रकाश वगडे कागल बाले हतो वर्तमान समय मा युएसे, रश्या, चीन, यूके अने भारत निर्दिष्ट शक्ती आयोधो विक्सावी रहा चे ज्यारे इरान अने टर्की एतो तेनो उप्योग पन शरू करी दितो छे आम आजे आखाई विश्वमा फक्त सातेक देशोज आ अंगे प्रवरुत्त छे जेमा आपने पन छिए आ कार्यमा प्रवरुत्त DR-DOA केटलाक सफल परिक्षाणो पन करी लिधा छे प्रजा सत्ताक दिननी परेड मा आ विशिष्ट आयूधो दशावामा आव्या हता सलामतीना द्रष्टि कोंठी स्वातेंत्र दीने लाल किल्ला पर्थी रजुथ हता वडा प्रदानना संभाशन वक्ते ड्रॉन के बिजा कोई पन साधनने ए विश्तार पर्थी उडाडवानी मनाई होई छे आ वातनो कडक पने अमल करवा माटे आ वक्ते लेसर आयूधो तैनात करवामा आव्या हता हा लेसर आयूधो ए निर्दिष्ट शक्ती आयूधो छे आपने सव जानिये चिये के लेसर ए प्रकाशनुज एक रूप छे वडा प्रधानना स्वातेंत्र दीन संभाशन जिवा प्रसंगोए लेसर आयूध पारंपरिक आयूधो करता वधू योग्य मानवामा आवे छे लक्ष चलित होई तो तेने लेसर पुंज थी आतरवामा आवे छे अथवा तो रडार वडे लक्ष नो पीछो करी तेना पर लेसर पुंज नो मारो चलावामा आवे छे लेसर ना प्रकार मुझब क्या तो मिसाइल मा काणू पड़ी जाई छे नस्ट थाई जाई छे अथवा तो तेमा रहेला समवे दको नकामा थाई जाई छे अने ते बढ़की जाई छे USA द्वारा करेला प्रयोगो पर थी एटलू तो जाणवा मुळे छे के लगभग 2 किलोमीटर दूर सुधी लक्ष भेद करवा माटे 30KW लेसर स्रोत नी जरूर रहे वर्तमान टेक्नोलोजी थी बहु शक्तिशाली लेसर स्रोत बना वो शक्य न थी आ पर्थी ये स्पष्ट थाई छे के लेसर आयूद माटे लक्ष भेद 2 किलोमीटर सुधी मर्यादीच छे 20KW सुधी ना लेसर स्रोत ना निर्मान माटे DRDO एले के रक्षा अनुसंधान अने विका संगठन सज्जता केलवी रहु छे जेने भाभा पर्मानु अनुसंधान कैंद्रनु पीठबल मोल्यु छे अनुमान छे के आवता बे एक दाईकामा लेसर आयूद नो व्यापक पणे उप्योग थशे लेसर आयूद ना निर्मान माँ स्वाव लंबन केलवा माटे आपना विग्नानियो अने इजने रोए आज थीज कमर कसी छे निर्दिष्ट शक्ती आयूद ना वप्रास नो सवत्ती मोटो फाइदो तो ए छे के ते अवाज करतू नथी कल्पना करो के मेदिनी उपर ड्रोन तोडी पाडवा माटे गोडियो छोडवामा आवे तो मशीन गन्ना आवाज थी केटली अंधा दुन्दी फेलाई जाए जो लेसर आयूद नी वाद करिये तो लेसर पूंच सिवाई अन्य कोई वीक किरण थतू नथी के तेना थी वायू प्रदुशन पन थतू नथी माटे दे जाहेर आरोग्य माटे सलामत मानवामा आवे छे आपनो अनुभव छे के प्रकाश ने प्रुथ्वीना गुरुत्वा कर्शन बल पवन के प्रुथ्वीना धरी भ्रमन जेवा नैसर्गिक परिबलोनी असर थाती न थी लेसर प्रकाश नू जुरूप होवा थी ते आ गुणधर्मने अनुसरे छे माटे लेसर आयूत्थी वधू सचोट रिते लक्ष सुधी पहुची शकाई छे अरे एक एवानी तो भाग्यत जरूर छे के ते प्रकाश नी गती थी एटले के प्रत्ती सेकंड त्रन लाग किलो मिटर लक्ष सुधी पहुची जाई छे सैध्धान्तिक रिते प्रकाश ने कोई पहुच मरियदा होती नथी अलबत तेने वातावरणिय परिबळो नी असर थाई छे दूल, धुम्मस, दुमाडो, वर्साद, जेवा परिबळो लेसर आयूत्थनी शक्ती अने असर ओछा करे छे लेसर आयूत्थमा दारुगोळो के अन्य कोई सामगरी वपराती न हवा थी दारुगोळाना पुर्वठानी वेवस्था करवानी रहती न थी आम सर्वांगी रिते जोईये तो लेसर आयूतोना उप्योग प्रमाणमा सस्तो पड़े छे अलबत एक शक्ती साली लेसर स्रोतनी जरूर रहे आपनने लेसर नो आयूद करता मनोरंजन क्षेत्तेरे वध्धू परी चाईछे आ वखतना आपना स्वातंत्र दीने केनेडा यूएसे मा पत्रायला नायगरा धोदने त्रिरंगो बनावामा आवयो हतो जैनी पाचर पन लेसर टेक्नलोजी हती दरेक मोटा गजाना मनोरंजन कारेक्रम मा लेसर तो हय ज तेम कव तो जराय अतिशोयक्ती न थी मनोरंजन उप्रान सीडी, डीवीडी, प्रिंटर, वीवीद, शल्य चिकित्सा एटलेके सरजरी, धातुने काप्पा माटे मोटा जथामा आने एक साथे कापड वेतरवा जिवा अनेक क्षेत्रों मा लेसरे पकदंडो जहमाव्यो छे छेला पाच्छ दाइकाथी द्रष्टिकोचर थता प्रकाशना वारस्समा लेसरना मुईया ओग्णिसोने सत्तर मा सदीना महान विग्नानी आलबर्ट आइंस्टाइने रजु करेला लेख मा जुवा मले छे ओग्णिसो पच्चीस नी आसपास लखायेली रश्यन विग्नान कथाओ मा पन लेसरनो उल्लेक छे विधिवत रीते प्रकाशनु लेसर स्वरूप ओग्णिसोने साइठ मा अवतर्यू लाइट एंप्लिफिकेशन बाइद स्टिमुलेटेड एमिशन ओफ रेडियेशन अर्थाद वी किरणना उद्धिपित उद्सर्जन द्वारा प्रकाशनु विवर्धन नु संक्षिप त्रूप एटले लेसर रेडियेशन शब्द आव्यो एटले तेने रेडियो एक्टिवीटी साथे कोई संबंध हशे तेवु रखे मानता आ रिते सर्जातो प्रकाश अधोरक्त एटले के इंफ्रारेड थी पार जामली अल्ट्रा वायलिट सुधी कोई पंड रंग एटले के तरंग लंबाई एनी वेवलेंथ नो हई शके छे लेसर आयुदमा लेसर पुंज अधोरक्त क्षेत्रमा हई छे अधोरक्त तरंग लंबाई नु वातावरणना वायू अउशोशन करे छे माटे सैध्धांतिक रीते औ मर्यादित अंतर सुधी प्रभाव पाड़ी शक्ता लेसर पुंज वर्तमान मातो बे किलोमीटरे सिमित थै जाई छे मनोरंजन माटेना लेसर शोमा लेसर द्रश्य पटमा होई छे पाणी थी उत्पन्न थता दुम्मस मा लेसर जीवनत लागता पात्रो अने अवनवी आक्रूतियो रची शक्ये छे पविश्यना आयूदो वदूने वदू गती शील हशे एमा बेमत न थी आ प्रकार ना आयूदोंत ने उड़ता तोड़ी नाखवा माटे तेना थी पन वदू गती शील पद्धती होवी जोईये आ माटे प्रकाश्ट नी गती थी काम करता लेसर आयूद सिवैबी जो कोई आरो न थी आलबत आ माटे लेसर श्रोत नी शक्ती अने लक्षणू कद अगत्यना चे ओछाँ शक्ती शाळी श्रोत थी मोटा कदना लक्षणे नजीक थी अने नाना कदना लक्षणे दूर सुदी नुक्षान पहुंचाड़ी शकाइचे उप्योग प्रमाणे लेसर श्रोत नो पावर जुदो जुदो होई छे लेसर पुंच सतत शक्ती आपे एवु अथवा तो टुकडे टुकडे एटले के पल्स रूप मा शक्ती आपे तेवु होई छे बन्ने किस्तामा पावर नी गणत्री नोखी नोखी रीते थाई छे नमुना रूप विभिन्न उप्योगों माटे लेसर पावर नी जरुयाद जुईए लेसर पॉइंटर माटे 1-5 MW DVD प्लेयर माटे 5-10 MW आउटडोर मनुरंजन माटे 10-10 W 30-100 W सरजरी माटे 100-3 KW लेसर कटिंग माटे लेसर स्रोत नी जरुर पड़े छे अलबत विश्वनों सवथी शक्ति साली स्रोत 1.3 PW आप PW एटले तेर उपर चवद मिंडा अने W एटलो अर्थ थाई तो आवो शक्ति साली स्रोत USA कैलिफोर्निया स्थीत लौरेंस लिवर मोर लेबोरेटरी खाते आवेलो चे परन्तु आतो प्रयोग शाडानी वाद थे व्यवहार मा 30 KW लेसर स्रोत निर्माण करवा माटे पन आजे विशिष्ट क्षमता मागी लेचे ज्यारे लांबा अंतर ना अने मोटा कदना लक्ष माटे 100 KW सुधी ना लेसर स्रोत नी जरूर पडे DRDO अने बार्क ना विग्नानी ओए आ तरफ डग मांड्या चे लेसर आयूदना विकास तरफ नूँ आ विराट पगलू भारत ने आ दिशामा स्वावलंबी बनाव शे तेमा कोई शाक न थी चिन्तन बट दर थोडा समय आपने अखबार मा वाँचिये शे के अर्थ तंत्रने बेठू करवा सरकार कईने कई पगला लई रहुँ छे कारण के कोरोना ए विश्वना तमाम अर्थ तंत्र माटे अभूत पुरुवा आफ़त सर्जी छे आजे आपना अर्थ तंत्र सामे किवा-किवा प्रस्णो छे तेनी विगते छणावट श्रीप्रविन कलेरी ए कोरोनानी नाग चूड मा अर्थ तंत्र ए लेख मा करी छे जेने अवाजा प्योशे श्री जसु भाई कविए अर्थ कारण कोरोनानी नाग चूड मा अर्थ तंत्र पच्चिस माज वीश वीश थी एकत्रिस्मी में वीश वीश ना कडक लोकडाउन सुदी मन्थर गतिये वदतो कोरोनानों चेप हवे 50 लाक ना आकडा सुदी पहुँचे त्यारे आ महामारीनी घंभीरता आपनी समक्ष छे हजी कोरोनानों व्याप वदशे के पची घटशे ते अंगे मतमतान तर छे रोग प्रतिकारक रसी ना सफल संसोधन बाद पण ते रसी केटली समय माटे असरकारक रेशे वाईरस मा बदलावो थता रहे तोशूं वगेरे जिवा प्रश्णू आजे तो अनुत्तर छे जून 2020 शरू थहेली अनलोक नी प्रक्रिया आगल वदी छे थोड़ा प्रतिबंदो अने सावचेतीनी चेतावणियू सिवाई लोको पुर्ववत जीवन जीवे तेमा सरकारनी मनाई नथी हकिकतमा लोकोए कोरोना साथे जीवता शिख्वू पडशे तेवी सला दरे एक पासेती सांबलवा मले छे कोरोनाए विश्वना अर्थतंत्रो सामे अभूत पुर्वा आफातो सरजी छे नानाकिय वर्ष 2020 अन 2021 ना प्रथम त्रैमासिक गाला माटे एटला के एप्रिल, मे, अन जून ए त्रैमासिक गाला माँ जी आकड़ाओ आपनी समक्षाव्या तेमच विबिद समाचारो माचिये छी ये त्यारे आपनी चिंता घेरी बने छे विश्वमा कुल राष्ट्रिय आवक ना धोरणे 3.5 ट्रिलियन अमेरिकन डॉलर खरिद शक्ती ना धोरणे 11.25 ट्रिलियन अमेरिकन डॉलर साथे अनुक्रमे 5 मूँ अने 30 स्थान धरावता आपना भारत माटे आचे अनेक पड़कारनों सामनों करवानों छे लोकडाउन ना 2 मासने आवरी लेता 3 मासिक गालामा अर्थतंत्रमा 11.9 टकानों गटाडों नोजाता आपना माटे अगनी परिक्षानी शरुवात थै चुकी छे 1. उत्पादन मा गटाडो लोकडाउन पूर्ण थया बाद उत्पादन मा वदारो थवो स्वाभाविक छे पन वार्षिक धोरने सर्खामनी करवा जेए त्यारे अर्थतंत्रने चेतनवंतु बनावा मुख्यक्षित्रों मा उत्पादननी वृद्धी थाए ते माटे केंद्र ने राज्य सरकारे प्रोच्चाहनों जाहेर करया छे खासकरीने लोकोनी खरीद शक्ती गटी होवा थी मांगमा धारणा मुझब सुधारो जोवा मलतो न थी 2. निकास क्षित्रे धर्खम घटाडो इप्रिल मा वैश्विक लोकडाउनने कारणे सित्तेर टका जेटला निकासना ओल्डर रत थया 61 टकाना घटाडा साथे लोकडाउन निकास माटे खुबज घातक साबित थयुँँँछे हवे धिमेदिमे विदेश माथी मांग आवी रही छे पड़ नानाकिय वर्ष 21 निकास मा 25 टी 30 टकानो घटाडो थशे इवुँद जगनोंनों मानूँँँचे 3. आयातो मा घटाडो निकास घटता उत्पादन मा वप्राता विदेशी सामान काचा मालनी मांग घटी हती आयातों मां हवे व्रुद्धी थाई तेवा चिन हो छे, परंतु ज्या सुधी, स्थानी औने विदेशी बजारों मां तेजीनों माहोल नो सरजाए, त्या सुधी, समग्र प्रक्रिया, उत्पादन, वेचान निकास औने उपभोगनु चक्र धीमु फर्तुरेशे तेवु ज चोथू, राज की यखाद, भारत सरकार ने राज्य सरकारों नी आर्थिक परिस्थिती इटली हदे कथडी छे, केंद्र सरकारे कोरोना ने भगवाननु कृत्य गणीने, राज्योंने तेमने मलवा पात्र GST नी रकम आपवानों इनकार करी, रिजर्व बैंक पासे थी लो अर्थिक कटोकटी जाहर करशे, तेविया फवाव पन चाली रही छे, सरकारों ना देवामा जेरीते जंगी वधारों थाई रहो छे, रिजर्व बैंक अने जाहर क्षेत्र ना एकमों पासेती खूब मोटी रकमों डिविडेंड पेटे व सुल्वामा आवी छे, तेमज ख आन्गी करणनी आवको थी खाद घटाडवानों इरादो अर्थतंत्र ना आरोग्य माटे अती चिन्ता जनक छे पाचमों, विदेशी हुंडिया मन, हाल 480 बिलियन डॉलर नी पुरात दर्शावता विदेशी हुंडिया मन सामे, भारत सरकार्नों विदेशी डेवूं 500 बिलियन डॉलर सुधी पहुचता, व्याजनों बोज खूब भारे बन्यों छे अखाती देशों माथी परत आवेला लखो भारतियों ना कारणे विदेशी मुद्रानी आवक मां गटाणों नोधार शे निकास नी मुश्केली हुंडिया मननी आवक गटवी वगीरी कारणों ने लिदे आगामी दिवसों मां खूब कार्जी जरूरी छे प्रवासन, विमानी सेवा अने बिनजरूरी आयातों घटेली छे ते सारी निशानी छे विदेशी मुद्रोकान की लोन भविश्य माटे बोजारूप छे ते हकीकत नजर अंदाज न करवी जोईए सेंटर फोर मोनिटरिंग इंडियन इकनोमी ना अंदाज मुझब गत पांच मास मां लगबग त्रोन करोड नोकरियो गटी जे अवे शेहरोना श्रमीको फरी रोजगारी माटे अगलाववा लागया छे पन शेहरोमा कोरोनानों दुष्प्रभाव खुब वदारे होवा थी दिश्न वर्ततंत्र खुब मोटा अवरोदो अनुबवी रहे हुँँचे कोरोना साथे जिव्वू जरूरी छे पड़ कोरोना आपणने जिव्वा दे तेवा हजी कोई अनसार न थी बे रोजगारीने कारणे आत्महत्याना बनाववद्या छे आवको घटता गरीबी रेखा निचे ना परिवारोंनी संख्यावदी छे रोजगारी अने स्वरोजगारीमा नोधपात्र व्रुद्धी थाय तेवा तमाम पगला लेवा ते प्राथमिक अगरता होवी जोईए साथमू मोगवारी चालू नानाकिये वर्षना प्रथम त्रीमासीक समयगाडामा क्रुषी क्षेत्रे त्राण पॉइंट चार टकानो व्रुद्धी दर दर्शाव्यो छे चौमासानी सारी शरुवातना कारणे क्रुषी क्षेत्र आ कपरा समय माथी तारण हार बन्षे तिवी आशावंदाई हती पान पूर औन अतिव रुष्टिये खरीफ पाकोने खोब मोटी हानी पहुचाडी चे एक बाजू पेट्रोल अने डिजलना भाव वद्याराना कारणे ग्राहा को पाटे दरेक वस्तु मोगी बनी चे पन किसानोंने तेमनी खेत पेदाश माटे पूर्ता भावो मडता न थी ग्रामीन विस्तारनी खरिद शक्ती वदे अने शहरों मा रोजगारी वदे तोज अर्थ तंत्रनी गाडी पाटा पर चडशे तेव अने एक अर्थ शाष्त्रियोंनों अभिप्राई छे अने आठमू माथादीट आवकमा घटाडों GDP माथादीट सरेराश वार्षिक आवकमा रूपिया आठ हजारनों घटाडों करे छे समग्र वर्षना अन्ते आ घटाडों रूपिया बार्थी पंदर हजार थवानी देशत्छे रिजल बैंक ना पूर्व गवर्नर रगुराम राजने अनेक नाना किये संस्थावना सर्वे माँ समग्र विश्व घेरी आर्थिक मंदी माँ फसाशे अने भारत माटे खूब जोखमी पड़कारोंनों सामनों करवानों रहेशे तेवी आगाही करी छे धीरज, महनत, समझन अने आत्मविश्वास साथे आपने आ संकट पार करवानों छे प्रवीन क लहरी रतिलाल बोरिसागर नों नाम सांबरताज आपने हास्य लेखक तरीके एम नी एक कल्प ना आवे एम ने लेख लख्यों छे एक संकल्प कथा आपने जानिये छे के आपने पन आपना जीवन मा घणा बदा संकल्पों लेता होईये छे काल्थी सवार वेला उठीश, काल्थी चालवा जैश, काल्थी एक्सरसाइस चक्कस करीश योगा सन तो करवाज छे, आवा अनेक संकल्पों आपने लेता होईये छे पन पड़ाता नथी आनी एक आखी सरस्वात रतिलाल बोरिसागरे एक संकल्प कथामा करी छे आपने प्रीती शान आवाज मां सांबढ़िये हास्य एक संकल्प कथा एक मानसे पोते दर्रोज उठतो होतो तेना थी मात्र अड़धो कल्लाक वेला उठवानों संकल्प कर्यो परिणा में तेने मैना ना पंदर कल्लाक, बार मैना ना एक सो एंशी कल्लाक मल्या दस वर्ष मां आरीते एने अड़ार सो कल्लाक मेल वेला, आ बदो समय एने वाचवामा गाल्यो आना परिणा में ते महान विद्वान तरीके ख्याती पाम्यो एक मानसे दर्रोज ना बे पाना लखवानों संकल्प कर्यो आरीते तेने मैना मा साथ पाना, बार मैना मा साथ सो वीस पाना ने एह हिसाबे लखता दस वर्ष मां साथ हजार ने बस्सो पाना लख्या आ कार्ने ते महान लेखक तरीके ख्याती पाम्यो एक मानसे अमुक मानसे अमुक काम नियमित पणे करवानो संकल्प कर्यो परिणामे ए मानस अमुक तमुक क्षेत्रमा महान थे गयो एवा अन्नेक द्रस्टान तो मारा वांचवामा आव्याच हुँ कबूल करुछु के नियमित ता जेवो शब्द मारी डिक्ष्नेरीमा नथी आवु एक वाक्य केवा माटे नेपोल्य नाखी दुन्यामा प्रक्यात थाई गयो अन्ने मने मारा महल्लामा पन घणा मानसो ओलकता नथी एक करोणता तरफ सर दयनु आ तके ध्यान खेंचु छु एक रिते जोईये तो हुँ जन्मती ज अ नियमित छु मारा जन्मनी अपेक्षित मुदत विती गया पछी माताने वधारे प्रमाणमा अने अन्या कुटूम्बी जन्मने ठीक प्रमाणमा अकळावी नहु जन्म्य होतो प्रूथ्वी पटे पहलो स्वासलिदो त्यार्थी आरम भायली मारिया अ नियमित्ता हजु नियमित पणे चाले छे अने मारा मरण परियन चाल्षे विश्रद्धा केवड मने चेवु न थी मने उन्वळखनारा सव कोई ने छे अने छता आपने जेवा न होई ये तेवा थाई जवान उच्छा क्यारेक आपने थाई आउतो होई शे मने पन जीवन मा नियमित्ता केडवान उच्छा थाई आवेलो नियमित्ता केडवा माटे कशोक संकल्प करवो जरूरी होई शे एटले पहला तो हुँ एक बे दिवसमा कशोक संकल्प लईश एवो संकल्प में कर्यों पची कयों संकल्प लेवो एनी विचारणा में आदरी Walking is the best exercise एवो एक सुत्र अमारा शिक्षक के खूर्षी मां बेठा बेठा कहेलो ते मने याद आविव अमारा आशिक्षक तो परिक्षामा सुपर्विजन पन बेठा बेठाज करता एटले तो भणवाना दिवसमा एमनी सामे हडताल पडती पन परिक्षाना दिवसमा एज अमारू सुपर्विजन करे एवो आग्र विद्यार्थियो सेवता एमनु घर शाडा थी गणू नजी कतु। छत्ता ए साइकल पर बेसीने शाडा यावता आम छत्ता चालवू ए उत्तम भ्याया छे एवो ए अमने वारम वार केता गुरू करे यह तेम ना करवू पन गुरू का है तेम करवू एवु कोई गुरु ए गुरु ओना हीतमा कईऊ छे, ते मने याद आविव। एटले नियमित ताना पहला पाट तरीके नियमित फरवा जवानों संकल्प में करे। में पन पेला बोलिया चोरनी पेठे उच्छामा आवी जई वेली सवारे नियमित फरवा जवानो संकल्पतो करो पर पच्छी मने ख्याल आवेओ के वेली सवारे नियमित फरवा जवु होई तो दर्रोज वेला उठुँ पन पड़े अख्याल आवताज हुँ थोड़ो डगी गयो सुर्य नारायन एमनी फरज पर हाजर थाए आकाश ना मस्टर रोल मा लाल शाई थी हाजरी पूरे पोताना काम मा कई गोठवाए पच्छी जहुँ शाईया त्याग करतो होच्छु आम छता पेल्लाज तबक्कामा हार कबूली लेवानू मने ठीक न लाग्यो रातरे गडियार मा पांच वाग्यानू एलाम में मुक्यो गडियार मारा काननी छेक नजीक राखी नौसुतो सामान्य रिते साडा आठ वागे हुँ जागी जाऊ छु पण ए दिवसे जाग्यो त्यारे पोणा नव आगी गया हता एलाम वाग्यो ज नहीं होई एम पेला तो में मान्यो उठवा माटे में प्रामानिक पणे संकल्प करेलो संकल्प सिद्धी अर्थे एलाम मुक्वानो पुरुशार्थ पण कर्यो अने पच्छी तो प्रायत नो कर्या पची पण शफर न थवाए एमा कोनो दोश आउँ आश्वासन लेवा जतो हतो त्यां घरना सववे सर्वानू मते जाहर कर्यो केलाम वाग्यो उतु मारो पुत्र तो बाजुना फ्लेट मा रहता अमारा पड़ोशी ने पण साक्षी तरीके जोके आकिस्तामा साक्षी तरीके नई पण सक्कर्णी तरीके एम के उजोई है एनने साक्षी तरीके लई आव्यो अने एमने एलाम वागेलू ए वादने अनुमोदन पणाप्यो पहला दिवसे फरवा जवानु मोकूफ राखू पड़िव तेथी मने थोड़ू दुख थायू पर एनो कोई उपाई नो तो बीजे दिवसे एटले के बीजी रात्रे मने थायू के उठवा माटे एलाम मुक्किये एटले स्वावलम बनतो गयूज गणे तो पची एलाम सांबलवानी जवाबदारी पण करना ने केम न संप्पी एलोको आपन एक वार उठाड़ी दे पची तो फरवा जवाव मुश्केली नहीं पड़े बीजा दिवसे प्रभाते पण एलाम तो वाग्यूज ने मारा सीवाई सवे सांबलव मारा सवजनो ने मारा पर पर गणो प्रेम छे तेहुं जानूचू तेम छता मोडे सुधी सुवी रेवानू मारू सुक एम नाथी सहन थतु नाथी दुश्मनने डरावी देवा भूमी दर्नी साथे घवाई दर्नी पण मदद लेवामा आवे छे तेम मारी पत्नी ने पुत्रे अमारा ओछा उंगवाळा पाडोशी ने पन मने जगाडवाना महाकार्यमा जोड़या पोतानु जे सूक जुटवाई गयु होई ते सूक विजा भोगवे ए मानसी सहन थतु न थी एटले अन्यने ए सूक थी वन्चित करवामा मानसने आनन्द आवेच अमारा पाडोशी पन मने जगाडवाना कार्यमा अत्यनत उत्सा पुरवग जोड़ाया आवा भिशन हुमला सामे निद्रानु रक्षन करू अशक्यवत हतु एटले हूठी गयो सवारना पांच वाग्या हता पांच वाग्ये शुष्टी केवी होई ते आ पुरवे में कद्दी जोयू नतु रिपवान विंकलनी पेठे हूँ पन मारी चीर परिचित शुष्टी ने अपरिचित रूपमा बागानी जेम जोय रयो आवा आल्लादक वातावरमा सुवा जेवी सर्वोत्तम प्रवरुत्ती बीजी एक कई नथी तेम मने लाग्यू फरी पाचा सुई जवानों उम्दा विचार पन मने आवी गयो पन आवी दुरुष्टता करू तो स्वजनों सांखी न लेते नक्की हतू जीवो ने जीवादो करता सुवो ने सुवादो एस उत्र समझवानी ने जगत ने समझावानी वधू जरूर छे एम मने लाग्यू जे जगत मा सुवानों सूख नो होई ते जगत मा जीवया तोई शून और न जीवया तोई शून पण अत्यारे तो मारा स्वजनो सुवे तेम पण नोता ने सुवा दे तेम पण नोता अन्यने परणी गयली प्रियतमा सासरे थी पियर पाची आवे त्यारे एन्ये जोई अन्ये परणवाना सपना सेवनार बिचारो प्रियतम निस्वास नाखे तेम सामे पड़ेली पथारी जोई मारा मूख माथी निस्वास नीकली गयो पण हवे जे सुक गयू छे ते गयू छे एम मानी में फर्वा जवानी तैयारी आरंबी में चालवा मान्डियू लदाक के नेफाने रण मोर्चे जई रयो हो इवी गंभीर ता थी हूँ चाली रयो होतो डगलू भर्यू के ना हटवू ना हटवू आ पंक्ती कवी नर्मदे फर्वा जती वक्ते आत्म विश्वास दगी न जाई एटला मांटेज बनावी हशे ए मने लागवा मैंडियू जोके थोड़े सुधी चालवा मां मने कोई मुश्केली ना मपड़ी पंड दीरे दीरे मारा चरोन चालवा नी अनिच्छा प्रगट करवा मैंडिया ज्या चरोन रूके त्या काशी एवी कवी हरिंद्र दवेनी पंक्ती छे मारे तो दर बे मेनीटे एक काशी आवा मैंडियू चालवानो अती मैमा करनारा खरेखर चालता हशे केके मेनी मने शंका धवा मैंडि जे लोकोए सवारना वेला उठीने फरवा जवाना गुणगान गाया छे ते लोकोए मारा जिवा भुळा मानसने फसावाज आवा गुणगान गाया हशे जंगा सब उष्प थाईने फळे छे चालनार नी एवी स्वर्गस्त पाठक सहेबनी एक पंक्ती छे पाठक सहेब माटे मारा रदैमा अत्यां तादर छे परन्तु मारो अत्यार नो अनुभव जुदो हतो मारी जंगा फळवाने बदले कडवा लागी सुत्तेलानू नसिप सुत्तु रहे छे अने चालनारू नसिप चाले छे एम पन पाठक सहेबे एक शलोकना अनुभाद मा कईयो छे मने लागे छे के मोटा मानसनी केकलिक वातो आपने एम नी एम स्विकारी लईये छे अने आपना वंश वारसोंने ए वार्सामा पण आपता जईये छे खरे खर जुओ तो जेनू नसिप जागतु होई तेने चसुवा मले छे नसिप दार लोको सुता सुता हुकमो छोडे छे अने जेनू नसिप उंगतु होई छे एवा लोको चालता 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 ज नहीं दोडता दोडता एह हुकमोनों पालन करे छे मारे कबूल करू जो ये के चालवानी विरुद्धमा आत्यारे मारू मगज जे जड़ पे चाली रईू हतु एटली तोराथी चालवानी तरफेण मां मारा पक चालता नौता। मने हतु के आखा रस्ता पर हुँ एकलोद चालतो हईश। ने बाकीनू आखु जगत तत्यारे निद्राना गाड आशलेश मां पोड़ियू हश। पाण में जोयू हुँ के आखा जगत मां हुँ एकलोद दुखी नोतो। कणा लोको सुवाना परम सुखने तजीने रस्ता पर चालवा निद्री पड़े हाता। केटलाग वदू उत्साई लोको तो दोड़ी रया हाता। आमा नमोटा भागना वजन दार काया वाला हता। केटलीक सम्रुद्धकाई मैलाओ पन वजन कटाडवा हत्यारे उंग कटाड़ीने निगली पड़ी हती। आ बदू जोईने मने थोड़ू आस्वासन मल्यू खरू। आ जगतमा वो एकलोत दूखी न थी ये जानी मने थोड़ी राहत थे। मने लागे छे के आ जगतमा निर्भेल सुख जेवो कोई पदार्थ छैज ने। आपने पोते जे दूख भोगवता होईये तेना थी वधू दूख भोगवता मनुष्यने जोईये त्यारे एमना दूख माथी आपनो दूख बाद करता जे शेश वदे तेने आपने सुख तरिखे उड़किये छिये। केट लाकने हाफता हाफता दोड़ी रहेला जोई मने चालवू कैंक उच्छू कस्त दायक लागिय। आम छता हवे मारा पक चालवा माटे धर्रार ना पाडवाला गया। परन्तु हवे तुँ आगल धारो के न चालू तोई घरे पाचा फरवा माटे पन अत्यार सुधी जेकलू चाल्यो हतो एकलू तो चालवूच पड़े तेम अतु। आ दूर निवार भावी अंगे चीनता करतो हतो त्या में सामेती रिक्षा आउती जोई। कहे छे के मुश्केली ने वक्ते मानसू मगत जडब्ती काम करेच। रिक्षाने जोता आज मारा मनमा जबकारो थोयो। ग्रू प्रवेश माटे फरी चालता चालता जबू एना करता रिक्षामा आरूड थाईने जबू वदू श्रियस करछे तेम मने लाग्य। आम करवामा थोड़ी अ प्रामाणिकता हती ए ख्याले में थोड़ो रंज अनुभव्यो। आटला जल्दी चलित थाई जबानू मारा जेवा द्रड मनोबलवाला मानस माटे ठीक नथी एमपण मने लाग्य। जो के बीजी पड़े मने एमपण लाग्य। के रिक्षा मा बेशवू के न बेशवू ते अंगे आटली बदी द्रड़ा अनुभवानू पन मारा जेवा द्रड मनोबलवाला मानस माटे ठीक नथी। हुँ आम विचारी रयो हतो त्याज रिक्षा नजी कावी पहुची। मारू दयामनू मो ने आजी जी बरी आखो जोई रिक्षा वालाये रिक्षा उभी राखी। चली थई जवानी मारी तत्परता एणे पार्खी। ने कईू। चालो बेशी जाओ साहे। मने थयू के जगत नियंता परमेश्वर हुँ रिक्षा मा बेसी नेज घरे पाछो जाओ एम इच्छे छे। इटले परमात्मानी इच्छाने शीर सावंध्य गणी मारे रिक्षा मा बेसी जवू जोईए। मेनकाना नयन कटाक्ष्थी तपो भंग थायेला विश्वा मित्र जेवो हुँ अवश पणे रिक्षा तरफ खेंचायो अने मा बेसी गयो। रिक्षा मा बेठा पछी हुँ गुरू प्रवेश्णी व्योजना वीचारवा माण्ड़ो। रिक्षा तो हमना पांच मिरिट मा गेर पहुची जशे। मारे बराब्बर कल्लाक पुरो थाये पछी गुरू पुरवेश करवानों हतो। इल्ले 40 मिरिट घरनी आजू बाजू गुप्त वेशे रही काल निर्गमन करवानों मे निश्चय कर्यो। रिक्षा मे दरवा जाथी थोड़े दूर उभी रखावी। वीमान मा थी बार आवतो हो। इवा गवरव थी बार निकलवा गयो। के मारी नजर म्यूनिसिपालिटी नी दूदनी केबिन पर दूद लेवा उभेली मारी पत्नी पर पड़ी। इमने दूर थी जरिक्षा मा जोई गई होय। एम मारा पर नजर नोंधी ने जाने उपी हती। अमारू तारा मैत्र क्रचाय। मे छोबिलू हास्य कर्य। एने उपाथम बर्या हास्य थी प्रत्य तरवाळ। ते पचिनी कथा मारू गवर वधारे तेवी नथी एटले वर्णावतो नथी। रतिलाल बोरिसागर।